Join our Telegram channel for free winning teams, free giveaways, exciting offers and last moment updates. Telegram channel joining link is in description box.
नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्रिकेट की एक और बहुत शानदार राइवलरी के बारे में, इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच में होने वाले ICC men's T twenty world cup के इस मैच के बारे में। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको यार कल अपने टेलीग्राम चैनल पे भी बता दिया था कि यार ये वाला मैच स्मॉल लीग में इन्वेस्ट करने के लिए तो अच्छा है ही है, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन दोस्तों ये वाला जो मैच है ये ग्रैंड लीग के लिए भी बहुत शानदार है। तो अगर आप ग्रैंड लीग में इन्वेस्ट करते हो तो भाई इस मैच को आप आराम से टारगेट कर सकते हो। दोस्तों आगे इस वीडियो में मैं आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इस मैच से रिलेटेड बताऊंगा, जिनसे आपको बहुत हेल्प मिलेगी अपनी स्मॉल लीग की टीम बनाने में भी और अपनी ग्रैंड लीग की टीम बनाने में भी। तो यार जो भी इन्फॉर्मेशन मैं आपको आगे वीडियो में बताऊँ ना, उनको आपको ध्यान से सुनना है, फिर उसी इन्फॉर्मेशन के अकॉर्डिंग इस मैच में टीम बनाना और एक बार वापस आप बहुत अच्छा प्रॉफिट कमा पाओगे। ठीक है, वीडियो को ध्यान से देखना और पूरा देखना ताकि आपसे कोई भी इन्फॉर्मेशन छूट नहीं जाए। साथ ही साथ दोस्तों देखो यार आपको पता है अभी तक इस वर्ल्ड कप में बहुत सारे मैच बचे हुए हैं और जैसा कि यार मैंने आपको पहले भी बोला था कि इस वर्ल्ड कप में जितने भी मैच होंगे हर एक मैच को हम अपने चैनल पर कवर करेंगे और बहुत अच्छा प्रॉफिट कमाएंगे। अभी तक हम कमाते आए हैं और आगे जितने मैच बचे हैं हर एक मैच को हम अपने चैनल पर कवर करेंगे और बहुत अच्छा प्रॉफिट आगे भी कमाने वाले हैं। तो अगर भाई आपको भी हमारे साथ प्रॉफिट कमाना है तो देखो यार आपको कुछ भी बड़ा काम नहीं करना, आपको वही काम करना है जो चार लाख से भी ज्यादा लोग ऑलरेडी कर चुके हैं। क्या करना है वो देखो यार नीचे लाल वाला बटन आ रहा होगा सब्सक्राइब वाला, जिस भी भाई ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उस बटन को दबा भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। साथ ही साथ दोस्तों बेल आइकन को भी दबा के ऑन कर लेना, उससे क्या होगा कि जितनी भी अपडेट और टीम मैं आप लोगों के लिए अपने यूट्यूब चैनल पर लेके आऊंगा वो सारी की सारी आप तक सही सलामत पहुंचती रहेंगी। दोस्तों लाखों लोगों ने हम पे भरोसा दिखाया है और पिछले कई सालों से एकदम फ्री में मैं अपने चैनल पर प्रॉफिट करवा रहा हूँ, तो आपका भी करवा दूंगा, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन यार उसके लिए आपको हमसे जुड़ना पड़ेगा। ठीक है, इसलिए बोल रहा हूँ एकदम फ्री का है, जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लेना। अब बात करते हैं दोस्तों देखो इस मैच के बारे में, तो यार ये वाला जो मैच है ये आज दोपहर को एक बज के तीस मिनट पे स्टार्ट होगा और ये वाला मैच भी दोस्तों एमसीजी में खेला जाएगा, यानी कि मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड। इसके बारे में दोस्तों मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है एक बार, और यहीं पर दोस्तों एक मैच अभी भी चल रहा है। ठीक है, अब हो सकता है उसकी वजह से पिच पे असर पड़े, वो मैं आपको बताता हूँ। देखो सबसे पहले दोस्तों अगर मैं बात करूँ वेदर रिपोर्ट की, तो यार मौसम के बारे में मैंने आपको सुबह वाले वीडियो में भी बताया था कि यहाँ पर पूरे दिन जो है बादलों वाला मौसम रहने वाला है और बारी बारी से बरसात भी आने वाली है, कभी रुक रुक के कभी रेगुलर। ठीक है, अब यार वो तो देखना पड़ेगा कि इस मैच में किस तरीके का मौसम रहता है, वो तो देखो अपने पास टॉस के टाइम फाइनल वेदर रिपोर्ट आ जाएगी, वो मैं आपके साथ अपने टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगा। वहीं अगर दोस्तों मैं बात करूं पिच की, तो यार यहाँ का जो पिच है वो एकदम बैलेंस है। जैसा कि मैंने आपको यहाँ पर पहले भी बता रखा है कि यहाँ का जो पिच है वो फास्ट बॉलर को ज्यादा सपोर्ट करता है, स्पिनर को कम करता है, तो ये बात ध्यान रखना। एवरेज स्कोर दोस्तों इस मैच में वन एटी समथिंग दिख सकता है। यहाँ का जो पिच है दोस्तों वो वन सिक्सटी के समथिंग का ही देता है, लेकिन यार दोनों टीम स्ट्रॉन्ग है और दोनों टीम के पास अच्छी बैटिंग है, इसलिए मेरे को लगता है कि वन सेवेंटी वन एटी तो दोनों टीम में से कोई ना कोई पहुंचा ही देगी। बाकी वहीं दोस्तों अगर मैं बात करूँ टॉस की, तो यार जो भी टीम टॉस जीतेगी वो ऑफकोर्स यहाँ पर बॉलिंग ही करेगी, क्योंकि बादलों का मौसम है, बारिश का मौसम है, तो ऑफकोर्स बॉलिंग करोगे तभी शांति में रहोगे। बाकी दोस्तों यार देखो इस मैच की जो भी फाइनल वेदर रिपोर्ट होगी और फाइनल पिच रिपोर्ट होगी वो अपने पास टॉस के टाइम आ जाएगी, मैं आपके साथ अपने टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगा, उसको ध्यान से सुन लेना, उसको बिल्कुल भी मिस मत कर देना। और दोस्तों देखो यार आगे इस वीडियो में मैं आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन बताने वाला हूँ, जैसे कि आगे इस वीडियो में दोस्तों हम हेड टू हेड रिकॉर्ड देखेंगे, रिसेंट परफॉर्मेंस भी देखेंगे, ठीक है, टीम न्यूज भी देखेंगे और टीम न्यूज के बाद प्लेइंग इलेवन भी देखेंगे, प्लेइंग इलेवन के सारे रिकॉर्ड भी देखेंगे, कुछ प्लेयर बैटल भी आपको बताऊंगा, टॉप परफॉर्मर भी हम देखेंगे, मतलब कि बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दोस्तों आपको आगे इस वीडियो में मिलने वाली है। लेकिन दोस्तों एक चीज जो आपको आगे इस वीडियो में नहीं मिल सकती वो है यार इस मैच की फाइनल टीम। और फाइनल टीम क्यों नहीं मिल सकती? क्योंकि यार वो अभी तक बनी नहीं है। आपको पता है अभी तक इस मैच का टॉस तो हुआ नहीं है, और जब तक टॉस नहीं होता था तब तक अपने पास नई नई अपडेट आती रहती है। मैंने आपको बताया कि टॉस होने के बाद ही अपने पास फाइनल वेदर रिपोर्ट आएगी, फाइनल Pitch Report आएगी और फाइनल प्लेइंग इलेवन भी आएगी। उसको देख के तो यार हम अपनी फाइनल टीम बनाएंगे। तो भाई अपनी जो भी फाइनल टीम होगी ना, जिससे मैं खुद भी खेलूंगा और जिससे अपनी पूरी Fantasy Support की फैमिली भी खेलेगी, वो हमेशा की तरह टॉस के बाद में अपने टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट कर दूंगा। तो जिस भी भाई ने यार अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है ना, फटाफट से जाओ और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करो, ठीक है। ज्वाइन कैसे करोगे? टेलीग्राम चैनल की दोस्तों जो ज्वाइनिंग लिंक है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। उस पर क्लिक करोगे, एक दो सेकंड के अंदर एकदम फ्री में आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाओगे। वहां पर दोस्तों ऑलरेडी एक लाख से भी ज्यादा लोग हमसे जुड़ रखे हैं और रेगुलरली हमारी फाइनल टीम्स और अपडेट्स का एकदम फ्री में फायदा उठा के बहुत अच्छी विनिंग कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर आप नहीं जुड़े हो, आपका जुड़ना जरूरी है, क्योंकि फाइनल टीम आपको वहीं मिलेगी, फाइनल अपडेट आपको वहीं मिलेगी। आपको जरूर जुड़ जाना है। अभी जाकर जुड़ना चाहो अभी जाकर, या फिर इस वीडियो को खत्म करने के बाद जुड़ना चाहो बाद में भी जुड़ सकते हो। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिलेगी। अब बात करते हैं दोस्तों इन दोनों टीम्स की रिसेंट परफॉर्मेंस और हेड टू हेड रिकॉर्ड के बारे में। तो यार जो रिसेंट परफॉर्मेंस है वो दोनों की ऐसे तो सिमिलर ही है। इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के सीजन में दोनों ने एक एक मैच हारा है, एक एक मैच जीता है। लेकिन यार मेरे को अगर बात करूं पर्सनली तो I think कि इंग्लैंड की जो फॉर्म है वो ज़्यादा अच्छी है। क्यों है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहली बात तो दोस्तों देखो, इन्होंने एक मैच जीता अफगानिस्तान के अगेंस्ट, दूसरा मैच हारा आयरलैंड के अगेंस्ट, ठीक है। वो हारा था बारिश की वजह से, डीएलएस मेथड की वजह से, अदरवाइज बारिश नहीं होती इंग्लैंड जीत जाता उस मैच को, ठीक है। वहीं अगर दोस्तों मैं बात करूँ ऑस्ट्रेलिया की, तो इन्होंने पहला मैच हारा न्यूजीलैंड के अगेंस्ट, बहुत ही गंदे तरीके से हारा था, और उसके बाद एक मैच हालांकि दोस्तों इन्होंने जीत लिया था श्रीलंका के अगेंस्ट। दोस्तों अगर मैं बात करूँ इनके ओवरऑल रिकॉर्ड की, तो आज तक ट्वेंटी थ्री मैच इन दोनों टीम्स के बीच में खेले जा चुके हैं टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के, जिनमें से ऑस्ट्रेलिया दस बार और इंग्लैंड ग्यारह बार जीती है। मतलब कि इन दोनों को देख के लग रहा होगा कि बहुत कॉम्पिटिटिव साइड है और है भाई। लेकिन दोस्तों मैं आपको एक चीज बता दूं, इन दोनों टीम्स के बीच में तीन मैच की एक सीरीज हुई थी अभी कुछ ही दिन पहले, ऑस्ट्रेलिया के अंदर ही हुई थी, और उन तीन में से दो मैच जीत लिए थे इंग्लैंड ने और एक मैच बारिश की वजह से रद्द हो गया था। मतलब कि ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड को नहीं हरा पाई थी। और इस मैच में भी सिमिलर रिजल्ट आपको देखने को मिल सकता है अगर इंग्लैंड ने पहले बॉलिंग कर ली, ठीक है। तो दोस्तों ये तो बात हो गई है रिसेंट परफॉर्मेंस और हेड टू हेड रिकॉर्ड की। अब दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले यार मैं आपको एक एप्लीकेशन के बारे में बताना चाहता हूं जिसका नाम है प्रोबो। देखो इसके बारे में मैंने आपको पहले भी बहुत बार बताया कि ये कोई यार फैंटेसी एप्लीकेशन नहीं है जहां पर आप अपनी टीम बनाओ, बल्कि दोस्तों ये एक ओपिनियन बेस्ड ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है जहां पर आप सिर्फ अपना यस या नो में ओपिनियन देके बहुत अच्छे पैसे जीत सकते हो, लाखों पैसे जीत सकते हो, ठीक है। तो जिसने भी यार अभी तक प्रोबो को डाउनलोड नहीं किया, एक बार डाउनलोड करो। इसकी लिंक आपको दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन और कॉमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। उस लिंक से डाउनलोड करोगे तो दोस्तों आपको पचास रुपए एक्स्ट्रा भी मिलेंगे जो कि फुल्ली यूजेबल होंगे, यानी कि फ्री में आप प्रोबो को ट्राई कर सकते हो। और मेरी बात मानो एक बार ट्राई करो, क्योंकि ये जो एप्लीकेशन है ये आपको लाखों रुपए जितवा सकता है। अब दोस्तों यहाँ पर जीतना कैसे है, देखो यार यहाँ पर बहुत सारे सवाल होते हैं, ठीक है, जिनका आप सिंपल यस या नो में जवाब देके बहुत अच्छे पैसे जीत सकते हो। जैसे कि क्रिकेट के सवालों की अगर मैं बात करूँ तो आज के मैच के देख लो सवाल, एक सवाल है कि भाई क्या एडम जंपा प्लेइंग इलेवन में होंगे, तो भाई मेरे को पक्की फीलिंग आ रही है कि आज एडम जंपा खेलेंगे। पिछले मैच में नहीं खेले थे क्योंकि कोविड पॉजिटिव आ गए थे, लेकिन तब से जो इनकी हेल्थ है वो काफी इंप्रूव हो चुकी है, कोविड नेगेटिव भी आ चुके हैं और इस मैच में आपको खेलते हुए दिख जाएंगे क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के लिए ये वाला मैच बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मैं यहाँ पर यस पे ट्रेड करने वाला हूँ, अगर आपको लगता है कि नहीं खेलेंगे तो नो पे ट्रेड कर सकते हो और जितना ज्यादा आप ट्रेड करोगे उतना ज्यादा आपको प्रॉफिट होने वाला है। एक सवाल दोस्तों मैं आपको और दिखा देता हूँ, एक और है कि भाई एस्टन अगर खेलेंगे तो भाई देखो यार अगर एडम जंपा खेलेंगे तो एस्टन अगर का तो खेलने का सवाल ही नहीं है, तो फिर यहाँ पर नो पे ट्रेड करूंगा, ठीक है। और भी दोस्तों बहुत सारे सवाल हैं जो कि आपको प्रोबो पर मिल जाएंगे, जिनमें आप सिंपल हाँ या ना में जवाब देकर लाखों रुपए जीत सकते हो, ठीक है। तो जिसने भी प्रोबो को डाउनलोड नहीं किया एक बार डाउनलोड जरूर करो, इसके लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों देखो टीम न्यूज के बारे में, तो दोनों टीम्स की तरफ से अपने पास जो भी न्यूज है वो मैं आपको फटाफट से बता देता हूँ, ठीक है। सबसे पहली बात तो दोस्तों देखो यार, जैसा कि मैंने आपको बताया कि दोनों टीम्स ने एक एक मैच इस सीजन में हार लिया है। अब यार बात यह है कि न्यूजीलैंड हाई पे चल रही है, न्यूजीलैंड काफी अच्छी परफॉर्मेंस कर रही है और ओनली दो ही टीम क्वालिफाई हो सकती है, मतलब कि या तो इंग्लैंड या फिर ऑस्ट्रेलिया में से कोई एक ही टीम क्वालिफाई होने वाली है और जो टीम ये वाला मैच जीत लेगी उसके क्वालिफाई होने के चांसेस ऑफकोर्स ज्यादा होंगे। तो अगर ये वाला मैच हार गई तो भाई जो है लफड़े हो जाएंगे इनकी टीम में। इसीलिए मेरे को लगता है कि जो इंग्लैंड है ना वो अपनी एकदम परफॉर्म करेगी मस्त, जो अपनी बेस्ट प्लेइंग इलेवन वो खिलाएगी। और बेस्ट प्लेइंग इलेवन से मेरा मतलब है, जैसा कि मैंने आपको पहले बता रखा भाई इनके जो दो मेन बॉलर है, एक तो मार्क वुड एक क्रिस वोक्स, दोनों इंजरी के बाद वापस आ रहे हैं। तो ये क्या करते हैं इंग्लैंड वाले कि एक मैच इनको खिलाते हैं, फिर दूसरे मैच में रेस्ट दे देते हैं, फिर तीसरे मैच में वापस बुला लेते हैं। लेकिन यार अब I think कि इनको इस मैच में खिलाना ही पड़ेगा, क्योंकि अगर इन्हें नहीं खिलाया तो फिर इंग्लैंड के जीतने के चांसेस और कम हो जाएंगे, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों देखो कोई इंजरी रिपोर्ट तो अभी तक अपने पास है इंग्लैंड की टीम की तरफ से आई नहीं है। और वही बात है यार देखो जब तक टॉस नहीं हो जाता तब तक अपने पास नई नई अपडेट आती रहती है और कोई भी ऐसी अपडेट आएगी जो मुझे लगेगा कि यार आपको जीतने में हेल्प कर सकती है वो मैं आपके साथ अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर ही दूंगा, ठीक है। तो दोस्तों एक बार वापस बोल रहा हूँ, टेलीग्राम चैनल आपको जरूर से ज्वाइन कर लेना है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी, ठीक है। और ये रही दोस्तों इंग्लैंड की एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन, इसमें कोई भी चेंज होगा तो वो अपने को टॉस के टाइम पता लग जाएगा। और अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों इन्हीं ग्यारह खिलाड़ियों के सारे रिकॉर्ड के बारे में। तो सबसे पहले दोस्तों अपने पास ऑप्शन आ जाता है देखो जोस बटलर का, जो कि एक काफी अच्छे बैट्समैन है ऑफकोर्स। इन्होंने दोस्तों इस वर्ल्ड कप में आने से पहले अपने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के करियर में टोटल 97 मैच खेले थे, जिनमें इन्होंने लगभग ट्वेंटी थ्री हंड्रेड के समथिंग रन बनाए थे, थर्टी फोर के समथिंग का बैटिंग एवरेज था। और दोस्तों इन्होंने जो दो मैच इस वर्ल्ड कप के सीजन में खेले हैं, अफगानिस्तान के अगेंस्ट दोस्तों इन्होंने अठारह रनों की पारी खेली थी और आयरलैंड के अगेंस्ट जीरो रन पे आउट हो गए थे। लेकिन ध्यान रखना यार जोस बटलर एक काफी शानदार बैट्समैन है, काफी ताबड़तोड़ बैट्समैन है और कभी भी अच्छी परफॉर्मेंस कर सकते हैं। और मैं आपको बताऊं ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट जो मैंने आपको बताया ना सीरीज हुई थी तीन मैच की, उसमें भी जोस बटलर की जो परफॉर्मेंस है वो अच्छी आई थी, तो इनको अपनी टीम में रखना जरूरी है, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों एलेक्स हेल्स की मैं बात करूँ तो इनका जो रिकॉर्ड है वो भी आपकी स्क्रीन के सामने। इन्होंने भी दोस्तों पिछले दो मैच में कोई खास बड़ी परफॉर्मेंस की नहीं है और दोस्तों इनकी जो परफॉर्मेंस है ना वो ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट उतनी अच्छी आती भी नहीं है। अब हालांकि दोस्तों एलेक्स हेल्स को बहुत सारे लोग अपनी टीम में रखेंगे, लेकिन अगर आपको थोड़ा सा रिस्क, रिस्क लेना पसंद हो तो भाई एलेक्स हेल्स को अपनी टीम से ड्रॉप कर सकते हो, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों डेविड मलान की मैं बात करूँ तो इनका जो रिकॉर्ड है वो भी आपकी स्क्रीन के सामने। इन्होंने भी दोस्तों पिछले दो मैच में कोई खास पारी नहीं खेली है। अब आप बोलोगे भाई थर्टी फाइव रनों की पारी खेली तो है, अब क्या बच्चों की जान लोगे, लेकिन बात यह कि यार ये जो थर्टी फाइव रनों की पारी आई थी ना ये बहुत ही स्लो थी, मतलब ये इतनी स्लो कि डेविड मलान भाई नहीं खेलते इतनी स्लो, तो ध्यान रखना थोड़ा सा स्ट्रगल कर रहे हैं। लेकिन यार डेविड मलान एक अच्छे बैट्समैन है, ये आईसीसी टॉप रैंकिंग में भी रह चुके हैं। तो यार इनको अपनी टीम में I think मैं रखूंगा क्योंकि अच्छी परफॉर्मेंस कर सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा बेन स्टोक्स की अगर दोस्तों मैं बात करूं तो इनका जो रिकॉर्ड है वो भी आपकी स्क्रीन के सामने है। जैसा कि मैंने आपको दोस्तों जब बेन स्टोक्स खेलना स्टार्ट किए थे टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में तभी बोल दिया था, मतलब कि लगभग डेढ़ दो महीने पहले कि भाई बेन स्टोक्स बैटिंग के साथ उतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं करने वाले। क्यों नहीं करने वाले? क्योंकि यार अट्ठारह महीनों का गैप लिया, डेढ़ साल के बाद ये टी ट्वेंटी इंटरनेशनल खेल रहे हैं, रेगुलरली अच्छी परफॉर्मेंस थोड़ी करेंगे। और ऑस्ट्रेलिया की जो बॉलिंग है वो अच्छी है, ठीक है। तो ध्यान रखना बैटिंग से ज्यादा उम्मीद मत रखना, बॉलिंग के साथ हालांकि दोस्तों अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं रिसेंटली और अच्छी परफॉर्मेंस कर भी सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट अपने पास ऑप्शन आ जाता है इनके पावर हिटर लियम लिविंगस्टन का, जो कि यार काफी अच्छी परफॉर्मेंस कर सकते हैं बैटिंग के साथ भी बॉलिंग के साथ भी। लेकिन यार इस मैच में बॉलिंग से ज्यादा उम्मीद मत रखना। सबसे पहले तो बात तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, पिछले मैच में इन्होंने बॉलिंग से काफी अच्छी परफॉर्मेंस की थी। इनका रिकॉर्ड आपकी स्क्रीन के सामने, पिछले मैच में बॉलिंग के साथ तीन विकेट लिए थे। लेकिन ध्यान रखना इस मैच में हो सकता है बॉलिंग नहीं मिले क्योंकि इंग्लैंड रिस्क नहीं लेगी ऑस्ट्रेलिया के सामने अपने पार्ट टाइम बॉलर को भेजने की, ठीक है। बैटिंग से आप इनसे उम्मीद लगा सकते हो और अपनी टीम में रखना चाहो तो रख सकते हो। उसके अलावा दोस्तों हैरी ब्रुक एक अच्छे बैट्समैन है, इससे तो कोई दिक्कत नहीं है, पावर हिटर है, लेकिन फिर भी यार ऑस्ट्रेलिया की कंडीशन में under pressure I don't think उतनी अच्छी परफॉर्मेंस आएगी। इसीलिए दोस्तों देखो हैरी ब्रुक को मैं अपनी स्मॉल लीग की टीम में नहीं रखूंगा, लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया ग्रैंड लीग के लिए अच्छा मैच है। जस्ट इन केस मान लो इंग्लैंड का टॉप ऑर्डर फ्लॉप हो जाता है तो फिर हैरी ब्रुक आएंगे और अच्छी पारी खेल सकते हैं। और दोस्तों मैं आपको ग्रैंड लीग की एक चीज और बता देता हूँ, अगर आप ग्रैंड लीग में टीम बनाई रहे हो तो इंग्लैंड के टॉप ऑर्डर में से Alex Hales, David Malan, Ben Stokes इन सबको ड्रॉप कर देना, ठीक है। और यहाँ से Liam Livingstone, Harry Brook, Moeen Ali इन सबको अपनी टीम में ट्राई करने की कोशिश करना, क्योंकि इनमें से कोई भी अच्छी परफॉर्मेंस कर सकता है और इन सब के जो है सिलेक्शन परसेंट कम रहने वाले हैं इस मैच में, ठीक है। उसके अलावा मोइन अली का जो रिकॉर्ड है वो भी आप देख लो। रिसेंटली दोस्तों ये बॉलिंग कर नहीं रहे हैं, तो एक ऑलराउंडर, लेकिन यार बॉलिंग नहीं कर रहे हैं, पता नहीं क्यों नहीं दी जा रही है। बाकी बैटिंग के साथ अच्छी परफॉर्मेंस कर सकते हैं, लेकिन यार बैटिंग के साथ अच्छी परफॉर्मेंस तब करेंगे जब बैटिंग आएगी, ठीक है। बैटिंग ऑर्डर बहुत ज्यादा डाउन है, ज्यादा बॉल इनको खेलने को मिलती नहीं है। हालांकि दोस्तों जब जब बैटिंग आई है अच्छी परफॉर्मेंस की है, पिछले दो मैच में आउट हुए नहीं है, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों सैम करन, इनका जो रिकॉर्ड है वो आपकी स्क्रीन के सामने है। ये भाई एक नंबर बॉलिंग कर रहा है इस टाइम पे, इनके साथ तो रिस्क लेने का सवाल ही नहीं है, इसको तो अपनी टीम में रखना ही रखना है, ठीक है। क्रिस वोक्स की अगर दोस्तों मैं बात करूं तो यार इंजरी के बाद आए थे, एक दो मैच में अच्छी परफॉर्मेंस भी की थी, पिछले मैच में हालांकि दोस्तों एक भी विकेट नहीं ले पाए थे। देख लेना अपनी टीम में रखना हो तो, नहीं रखना हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। आदिल रशीद दोस्तों पिछले आठ मैच जो इन्होंने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के खेले हैं उनमें टोटल ही दो विकेट लिए हैं, ये साल उनका कुछ खास नहीं रहा है, तो ध्यान रखना आदिल रशीद को भी मैं अपनी टीम में ट्राई नहीं करूंगा। और लास्ट में मार्क वुड, यार इनको तो अपनी टीम में ट्राई करना ही करना है, क्योंकि ये बंदा हर एक मैच में या तो दो या तीन विकेट ले रहा है, इससे नीचे आ ही नहीं रहा है। पिछले दो मैच में पांच विकेट ले चुका है, इससे पहले भी आप जाके देखोगे तो तीन चार मैच में नौ दस विकेट ये ले चुका है टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में, ठीक है। तो मार्क वुड को अपनी टीम में रखना है, साथ साथ कैप्टन वाइस कैप्टन के भी अच्छे चॉइस है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट अपने पास देखो बात आ जाती है ऑस्ट्रेलिया की टीम न्यूज की, तो उसके बारे में मैं आपको फटाफट से बता देता हूँ। सबसे पहली बात तो दोस्तों हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले देखो यार आपने हमारा इतना वीडियो देख लिया, मतलब डेफिनेटली आपको वीडियो पसंद आ रहा है, और पसंद आ रहा हो तो यार भाई के वीडियो को एक लाइक जरूर करना, ठीक है। इस वीडियो पर दोस्तों आप लोगों के लिए लाइक टारगेट है तीन हज़ार लाइक्स का।
तो यार कंप्लीट करो, एक सेकंड ही लगेगा। जिसने भी वीडियो को लाइक नहीं किया वो वीडियो को लाइक करके आगे बढ़ना, ठीक है, आपके भाई का ही वीडियो है। खैर दोस्तों बात करते हैं देखो टीम न्यूज के बारे में। तो सबसे पहली बात एडम जंपा, जैसा कि मैंने आपको बता दिया था कि इस मैच में आपको खेलते हुए दिख सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों देखो वही बात है, ऑस्ट्रेलिया के लिए भी ये वाला मैच उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना कि इंग्लैंड के लिए, क्योंकि ये भी हारना अफोर्ड नहीं कर सकते हैं और ये भी अपनी बेस्ट प्लेइंग इलेवन के साथ जाएंगे। उसके अलावा दोस्तों देखो यार पिछले मैच में एडम जंपा नहीं खेले थे क्योंकि वो टेस्टेड पॉजिटिव फॉर कोविड, और वहीं अगर दोस्तों मैं बात करूँ इस मैच की तो मैथ्यू वेड जो है कोविड नाइन्टीन के लिए पॉजिटिव आ चुके हैं, लेकिन यार आईसीसी के नए रूल्स के अकॉर्डिंग टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में ये पार्ट ले सकते हैं और I think इस इंपॉर्टेंट मैच में आपको मैथ्यू वेड खेलते हुए दिख जाएंगे। उसके अलावा दोस्तों देखो कोई भी इंजरी रिपोर्ट अभी तक अपने पास आई नहीं है ऑस्ट्रेलिया की टीम की तरफ से, और वही बात है यार देखो जब तक टॉस नहीं हो जाता तब तक आती रहती है और कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट आएगी आपके साथ टेलीग्राम चैनल पर मैं शेयर कर दूंगा। ये रही दोस्तों इनकी एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन। और अब हम बात कर लेते हैं इन्हीं ग्यारह खिलाड़ियों के सारे रिकॉर्ड के बारे में। तो सबसे पहले दोस्तों नाम आ जाता है एरन फिंच का, जिन्होंने इस वर्ल्ड कप में आने से पहले अपने करियर में टोटल 100 मैच खेले थे टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है, तीन हज़ार से भी ज़्यादा रन बना लिए थे और थर्टी फोर के समथिंग का बैटिंग एवरेज। इस वर्ल्ड कप में दोस्तों इन्होंने जो दो मैच खेले हैं, एक मैच में भी अच्छी पारी नहीं आई है। अब वही बात है यार, आप बोलोगे भाई थर्टी वन not out की पारी आ तो गई है और क्या बच्चे की जान लोगे, लेकिन यार वही बात है ये बहुत स्लो पारी थी। सौ से भी नीचे की स्ट्राइक रेट पे दोस्तों एरन फिंच ने खेला था और काफी स्ट्रगल कर रहे थे। लेकिन दोस्तों और एरन फिंच का जो रिकॉर्ड है ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट काफी शानदार है, इसके बारे में हम आगे वीडियो में बात करेंगे, ठीक है। तो आपके लिए एक अच्छे पिक हो सकते हैं, ट्रम्प पिक हो सकते हैं, ठीक है। डेविड वार्नर दोस्तों इनका जो रिकॉर्ड है वो आपकी स्क्रीन के सामने है। इस वर्ल्ड कप में दोस्तों अभी तक अच्छी परफॉर्मेंस आई नहीं है, लेकिन यार डेविड वार्नर एक ताबड़तोड़ बल्लेबाज है, इन्होंने इंग्लैंड के अगेंस्ट भी अच्छी परफॉर्मेंस कर रखी है, तो रख सकते हो अपनी टीम में, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके अलावा मिचेल मार्श, इन्होंने भी दोस्तों कोई खास परफॉर्मेंस की नहीं है, सोलह सत्रह रनों की पारी खेल रहे हैं, लेकिन यार मिचेल मार्श भी एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, आपको पता है बैटिंग भी कर सकते हैं, बॉलिंग भी एक आधा ओवर क्या पता डाल ही दें, है ना। तो इनको भी अपनी टीम में I think ये रखना पड़ेगा अपने को, बाकी वो तो आगे आपको जब मैं टीम बना के दिखाऊंगा तो पता लग ही जाएगा। उसके अलावा ग्लेन मैक्सवेल दोस्तों इनका जो रिकॉर्ड है वो भी आपकी स्क्रीन के सामने। दोस्तों इन्होंने अच्छी परफॉर्मेंस नहीं की थी ग्लेन मैक्सवेल ने रेगुलर सात से आठ टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के लिए, लेकिन दोस्तों पिछले दो मैच में अच्छी परफॉर्मेंस आई है, ट्वेंटी एट रनों की भी अच्छी पारी आई थी अच्छी स्ट्राइक रेट के साथ, और ये ट्वेंटी थ्री रनों की जो पारी आई है ये भी अच्छी स्ट्राइक रेट के साथ आई है, लगभग दो सौ की स्ट्राइक रेट, ठीक है। और साथ साथ बॉलिंग भी कर सकते हैं, पिछले मैच में एक विकेट लिया था, तो ध्यान रखना ग्लेन मैक्सवेल के I think selection percent कम रहेंगे क्योंकि लोग जाएंगे बेन स्टोक्स के साथ, ठीक है। लेकिन आप ग्लेन मैक्सवेल के साथ जा सकते हो और अच्छी परफॉर्मेंस कर सकते हो, खास करके ग्रैंड लीग में ये वाला काम आप कर सकते हो, ठीक है। उसके अलावा मार्कस स्टोइनिस दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया ये वाला मैच ग्रैंड लीग के लिए काफी अच्छा है, थोड़े कॉम्बिनेशन बना के तो देखो क्या पता पारी आई जाए। उसके अलावा दोस्तों देखो मार्कस स्टोइनिस की मैं बात करूँ तो 47 मैच इन्होंने खेले थे, ये इनका कुछ रिकॉर्ड था। इनकी जो परफॉर्मेंस है वो कुछ खास नहीं आ रही है बॉलिंग से, हालांकि दोस्तों बैटिंग से इन्होंने अच्छी परफॉर्मेंस की थी पिछले मैच में अठारह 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 या उन्नीस बॉल में I think इन्होंने 59 not out की पारी खेली थी, तो ध्यान रखना काफी अच्छी परफॉर्मेंस कर सकते हैं, ताबड़तोड़ बैट्समैन है, उसमें तो कोई भी डाउट नहीं है। साथ साथ दोस्तों दो तीन ओवर बॉलिंग भी करते हैं और गलती से एक आधा विकेट निकाल लिया तो ये तो सोने पे सुहाग हो जाएगा, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों टिम डेविड की मैं बात करूँ, इनको भाई अपनी टीम में नहीं रखूंगा क्योंकि बैटिंग ऑर्डर काफी डाउन, काफी ज्यादा डाउन होता है, ज्यादा सेटल होने का टाइम मिलता और उसकी वजह से ये अपना विकेट दे देते हैं, ठीक है। मैथ्यू वेड की अगर दोस्तों मैं बात करूँ तो कोविड पॉजिटिव है, किसी भी हालत में अपनी टीम में नहीं रख सकते अपन, ठीक है। उसके अलावा अगर मैं बात करूँ पेट कमिंस की, तो भाई इनका जो रिकॉर्ड है वो भी आपकी स्क्रीन के सामने, ये बंदा पॉइंट दे देता है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, बैटिंग के साथ दे देगा या बॉलिंग के साथ दे देगा, लेकिन बैटिंग से हम उम्मीद नहीं रख सकते क्योंकि बैटिंग ऑर्डर बहुत ज्यादा डाउन है। बॉलिंग से रख सकते हैं, लेकिन यार बॉलिंग उनकी अभी इतनी अच्छी नहीं चल रही है पेट कमिंस की, ठीक है। तो देख लेना अपनी टीम में रखना ही चाहो तो, बाकी I think मैं अपनी टीम में नहीं रखूंगा क्योंकि मेरे पास और भी अच्छे चॉइसेस रहने वाले हैं, ठीक है। मिचेल स्टार्क का भी दोस्तों कुछ रिकॉर्ड ऐसा ही चल रहा है, ये भी जब से वापस आए हैं उतनी अच्छी परफॉर्मेंस कर नहीं पाए हैं, ठीक है। इकोनॉमी रेट भी हाई रहती है। एडम जंपा का जो रिकॉर्ड है वो आप देख लो भाई, पिछले मैच में नहीं खेले थे, हैशटैग लगा रखा है, उससे पहले खेले थे, एक विकेट लिया था और ठीक ठाक परफॉर्मेंस कर भी सकते हैं। और हेजलवुड की अगर दोस्तों मैं बात करूं, ये तो भाई टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के नंबर वन बॉलर हैं, पिछले दो मैच में तीन विकेट ले चुके हैं और ये तो भाई अपनी टीम में रखना ही बनता है। तो दोस्तों ये तो बात हो गई है देखो सारे प्लेयर की और सारे रिकॉर्ड की। अब हम बात करते हैं दोस्तों कुछ टॉप परफॉर्मर्स की। तो मैं आपको बता देता हूं जब जब ये दोनों टीम सामने सामने होती हैं तो कौन से ऐसे बैट्समैन हैं जिन्होंने अच्छी परफॉर्मेंस की है। सबसे पहले दोस्तों एरन फिंच, जैसा कि मैंने आपको बताया इंग्लैंड के अगेंस्ट अच्छा रिकॉर्ड होल्ड करते हैं। क्या रिकॉर्ड है कि सोलह मैच इन्होंने इंग्लैंड के अगेंस्ट दोस्तों टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के खेले हैं, जिनमें इन्होंने छह सौ उन्नीस रन बना दिए और forty seven point six one का बैटिंग एवरेज है। तो ध्यान रखना एरन फिंच अच्छी परफॉर्मेंस कर सकते हैं। ये तो हो गए दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के कैप्टन। अब इंग्लैंड के कैप्टन की अगर मैं बात करूं तो ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट भाई पंद्रह मैच में पांच सौ बयालीस रन इन्होंने भी बना रखे हैं और 45.16 का बैटिंग एवरेज है। ध्यान रखना दोस्तों एरन फिंच और जोस बटलर ने दोनों ने ही इस वर्ल्ड कप में अभी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं की है, लेकिन दोनों ही एक दूसरे की टीम के अगेंस्ट बहुत अच्छी परफॉर्मेंस करते हैं, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों डेविड मलान की मैं बात करूं तो इनका जो रिकॉर्ड है वो भी आपकी स्क्रीन के सामने है। ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट दोस्तों नौ मैच इन्होंने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के खेले हैं, जिनमें इन्होंने तीन सौ चार रन बनाए हैं और थर्टी एट का शानदार बैटिंग एवरेज इनका भी रहता है। उसके बाद दोस्तों मिचेल मार्श का ऑप्शन आ जाता है, जिन्होंने इंग्लैंड के अगेंस्ट पांच मैच खेले हैं थर्टी थ्री के बैटिंग एवरेज से। और ग्लेन मैक्सवेल ने दोस्तों इंग्लैंड के अगेंस्ट पंद्रह मैच में आठ विकेट भी लिए, मतलब कि बॉलिंग के साथ, और बैटिंग के साथ तीन सौ पंद्रह रन बनाए हैं। ट्वेंटी टू का बैटिंग एवरेज है, कुछ ज्यादा खास नहीं है, लेकिन हाँ भाई बॉलिंग से हैंडी आ सकते हैं, इसलिए इसलिए रखना चाहो तो रख लेना, बाकी कोई जरूरी नहीं है, ठीक है। ये तो हो गए दोस्तों टॉप बैट्समैन। अब बात करते हैं टॉप बॉलर्स की। तो जो टॉप पर बॉलर्स है वो आपकी स्क्रीन के सामने। सबसे पहले दोस्तों आदिल रशीद, जिन्होंने इस साल खास परफॉर्मेंस नहीं किया, वो टॉप परफॉर्मर में आ रहे हैं। ग्यारह मैच में बारह विकेट ले चुके हैं, इकोनॉमी रेट सेवन पॉइंट सेवन eight की। और दोस्तों मैं आपको आगे जब प्लेयर बैटल बताऊंगा ना तब आपको और क्लियर होता जाएगा। आपको मैं सजेस्ट करूंगा कि दस ग्यारह ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हो तो दो तीन टीमें, ज्यादा नहीं लेकिन दो तीन टीमें आदिल रशीद को रख लेना, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों जोश हेजलवुड सात मैच में आठ विकेट ले चुके हैं, नाइन पॉइंट फोर जीरो की इकोनॉमी रेट रहती है, यानी कि जो इंग्लैंड के बैट्समैन है वो इनको आसानी से खेल लेते हैं। तो ध्यान रखना जोश हेजलवुड को, जिसको हम बाकी के मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन बना देते हैं, इस मैच में नहीं बनाना, ठीक है। उसके अलावा क्रिस वोक्स की अगर मैं बात करूँ तो इनका जो रिकॉर्ड है वो आपकी स्क्रीन के सामने है। पांच मैच में सात विकेट इन्होंने ले चुके हैं, सेवन पॉइंट फोर जीरो इकोनॉमी रेट है। मार्क वुड ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट छह मैच में सात विकेट ले चुके हैं और एडम जंपा इंग्लैंड के अगेंस्ट छह मैच में छह विकेट ले चुके हैं। इकोनॉमी रेट आप देखो भाई, काफी ज्यादा धुनाई होती है जब जब ये दोनों में ये दोनों टीम आमने सामने होती है, ठीक है। ये तो हो गए दोस्तों टॉप परफॉर्मर। अब हम बात करते हैं कुछ इंटरेस्टिंग प्लेयर बैटल की। तो सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया के बैट्समैन और इंग्लैंड की बॉलर्स की अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहले एरन फिंच का देख लो यार। आदिल रशीद जैसा कि मैंने आपको बोल रहा था, ये रहा इनका रिकॉर्ड, ठीक है। आदिल रशीद ने दोस्तों एरन फिंच को फिफ्टी बॉल में सिक्सटी थ्री रन बना दिए दिए और दो बार इनका विकेट ले चुके हैं। ग्लेन मैक्सवेल को दोस्तों 44 बॉल में 72 रन, यानी कि ग्लेन मैक्सवेल आसानी से खेल लेते हैं आदिल रशीद को, इसकी कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन भाई आदिल रशीद भी ग्लेन मैक्सवेल को फंसाना जानते हैं, दो बार विकेट ले चुके हैं। उसके बाद दोस्तों मार्कस स्टोनिस के साथ भी यही सीन है, थर्टी वन बॉल में फोर्टी टू रन और तीन बार विकेट, तो मतलब मार्कस स्टोनिस को तो काफी ज्यादा खतरा आदिल रशीद से, ठीक है। हालांकि दोस्तों बस एक पॉजिटिव पॉइंट ये है कि आदिल रशीद इस साल अच्छी फॉर्म में नहीं है, ठीक है। उसके अलावा मार्कस स्टोनिस और मार्क वुड का भी देख लो भाई, ट्वेंटी एट बॉल में थर्टी सिक्स रन बनाए हैं, दो बार विकेट लिया है। और एरन फिंच भाई मोइन अली को आड़े हाथ ले लेते हैं, मोइन अली तो खैर बॉलिंग करी नहीं रिसेंटली, तो इस प्लेयर बैटल को आप इग्नोर कर सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों इंग्लैंड के बैट्समैन और ऑस्ट्रेलिया के बॉलर्स के बारे में, तो जो प्लेयर बैटल है वो आपकी आपकी स्क्रीन के सामने है। बटलर और स्टार्क की दोस्तों मैं बात करूं, थर्टी सेवन बॉल में सिक्सटी फाइव रन, समझ सकते हो, लगभग 180 के समथिंग स्ट्राइक रेट और विकेट ओनली एक बार दिया है। और इसलिए मैं बोल रहा था भाई स्टार को भी धो सकते हैं, ठीक है। डेविड मलान और एडम जंपा का रिकॉर्ड आप देख लो, डेविड मलान ने एडम एडम जंपा को लगभग 180 की स्ट्राइक रेट से धोया है और विकेट ओनली एक बार लिया है, इसलिए एडम जंपा की जो इकोनॉमी रेट थी वो 10 से भी ऊपर की थी। डेविड मलान और मिचेल स्टार्क आप देखोगे तो 35 बॉल में 53 रन और विकेट अपना फिर भी एक बार नहीं दिया, इसलिए मैं सोच रहा था भाई डेविड मलान को रिस्क लेके अपनी टीम में रख लूँ, ठीक है। जोस बटलर और हेजलवुड का आप देख लो, थर्टी बॉल में सिक्सटी रन, मतलब कि हेजलवुड को भाई बहुत गंदा पहला जाता है। हालांकि होगा वो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल का नंबर वन बॉलर, लेकिन इंग्लैंड वाले नहीं छोड़ रहे, ठीक है। उसके अलावा एडम जंपा और जोस बटलर का आप देख लो, ट्वेंटी सेवन बॉल में फिफ्टी रन, ये भी लगभग वन नाइनटी की स्ट्राइक रेट हो गई। और हेजलवुड और एलेक्स हेल्स का जो है रिकॉर्ड आप देख सकते हो, इक्कीस बॉल में सत्रह रन बना दिए और तीन बार विकेट ले चुके हैं। तो हेजलवुड जरूर एलेक्स हेल्स को परेशान कर सकते हैं स्टार्टिंग में, लेकिन बाकी तो भाई बैट्समैन का ही माहौल रहने वाला है इस मैच में। तो दोस्तों मैंने आपको जितने भी प्लेयर बैटल बताए हैं, जितने भी टॉप परफॉर्मर्स बताए हैं, जितने भी रिकॉर्ड बताए हैं ना, वो सारे के सारे आपके दिमाग में होने चाहिए जब भी आप इस मैच में अपनी ग्रैंड लीग की टीम बनाओ चाहे फिर स्मॉल लीग की टीम बनाओ। अब दोस्तों आगे इस वीडियो में मैं आपको एक टीम दिखाने वाला हूं, लेकिन यार वही बात है, ये जो भी टीम मैं आपको दिखाऊंगा ये अपनी फाइनल टीम नहीं होगी, ठीक है। ये सिर्फ और सिर्फ दोस्तों एक डेमो टीम रहेगी। फाइनल टीम के लिए आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना है। टेलीग्राम चैनल की ज्वाइनिंग लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो ऑलमोस्ट खत्म ही हो गया है। वीडियो खत्म करने के बाद आपको क्या करना है कि नीचे डिस्क्रिप्शन खोल लेना या फिर कमेंट बॉक्स खोल लेना, वहां पर आपको टेलीग्राम चैनल की लिंक मिल जाएगी, उस पर क्लिक करना और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। बाकी दोस्तों अपनी जो डेमो टीम है वो आपकी स्क्रीन के सामने, इसमें देख लो मैंने कौन कौन से प्लेयर रखे हुए हैं और क्या क्या चेंजेस मैं कर सकता हूँ वो भी आपको फटाफट से बता देता हूँ। सबसे पहले दोस्तों अगर मैं बात करूँ विकेट कीपर सेक्शन की, तो जोस बटलर को मैंने रखा है। यहाँ पे आपके पास मैथ्यू वेड का ऑप्शन है जिनको हम अपनी टीम में नहीं रखेंगे ऑफकोर्स, ठीक है। और बैटिंग सेक्शन में David Warner, Aaron Finch, Mitchell Marsh, David Malan. आप यहाँ पर चेंज क्या कर सकते हो, आप चाहो तो एलेक्स हेल्स को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके अलावा आप चाहो तो एरन फिंच वगैरह को ड्रॉप करके एक एक्स्ट्रा ऑलराउंडर अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके अलावा दोस्तों आपके पास यहाँ पर लिविंगस्टन वगैरह का ऑप्शन वो भी खैर ऑलराउंडर में आएगा, ठीक है। ऑलराउंडर में आप देख लो ग्लेन मैक्सवेल, मार्कस स्टोनिस और सैम करन को मैंने रखा है, सैम करन रहेंगे, मार्कस स्टोनिस रहेंगे। आप चाहो तो मैक्सवेल को ड्रॉप करके वही बात है मैंने आपको बता दिया, बेन स्टोक्स और लियाम लिविंगस्टन में से किसी को ट्राई कर सकते हो। और उसके अलावा दोस्तों बॉलिंग सेक्शन में हेजलवुड है, वोक्स है, मार्कवुड है, आप यहाँ से भी चेंज कर सकते हो। आपके पास मिचेल स्टार्क का ऑप्शन है, पेट कमिंस का ऑप्शन है, एडम जंपा का ऑप्शन है, आदिल रशीद का ऑप्शन है, तो उनको आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। बाकी दोस्तों ये जो भी मैंने आपको प्लेयर रिकॉर्ड बताया ना, ये आपके लिए ग्रैंड लीग में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले, तो ध्यान रखना इनमें से प्लेयर को चेंज कर करके ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन जरूर बनाना है आपको, ठीक है। बाकी दोस्तों इनमें जो भी चेंजेस होंगे वो तो खैर मैं आपको टॉस के बाद अपने टेलीग्राम चैनल पर बता दूंगा, तो उसकी तो चिंता है नहीं। बात करें दोस्तों कैप्टन और वाइस कैप्टन की इन्हीं ग्यारह प्लेयर में, लेकिन उससे पहले देखो यार अपना जो वीडियो है वो ऑलमोस्ट खत्म ही हो गया, तो जिस भी भाई ने अभी तक भी वीडियो को लाइक नहीं किया हो वो यार जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करके जाना, ठीक है। और साथ साथ यार सब्सक्राइब करो, क्योंकि आपका बहुत अच्छा प्रॉफिट करवा सकता है ये चैनल, वो भी एकदम फ्री में, क्योंकि बहुत सारे इंटरेस्टिंग मैच आ रहे हैं, ठीक है। कैप्टन और वाइस कैप्टन की दोस्तों अगर मैं बात करूँ इन्हीं ग्यारह प्लेयर में, तो आपके पास जोस बटलर का एक अच्छा चॉइस है, उसके अलावा Marcus Stoinis, Sam Curran, Mark Wood, ठीक है, ये सब अच्छी चॉइस है। अगर स्मॉल लीग के लिए ही तो बताऊँ तो Jos Buttler, David Malan, Sam Curran, और इनमें से और तो आप किसके साथ जाओगे, बहुत सारे लोग देखो वार्नर वगैरह के साथ भी जाएंगे तो इनको भी ट्राई कर सकते हो, ठीक है। वुड का रिकॉर्ड ठीक ठाक है, रिसेंट परफॉर्मेंस ठीक ठाक है, रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है ऑस्ट्रेलिया किंग्स, तो देख लेना, ठीक है। बाकी दोस्तों यार अपने कैप्टन वाइस कैप्टन जो भी फाइनलाइज होंगे, जो भी चेंजेस होंगे, वो मैं आपके साथ टॉस के बाद अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा। प्रोबो दोस्तों आप डाउनलोड कर लेना, डाउनलोड लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी, वो आपका एप्लीकेशन बहुत प्रॉफिट करवाएगा। और इस वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही दोस्तों, ठीक है। फिर मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, अपना ध्यान रखिएगा।